Hello students, good morning and welcome to e-learning class. Students, आज हमारा टॉपिक है हमारी वसंत बुक का चैप्टर टू दादी माँ, और इसके लेखक का नाम है शिव प्रसाद सिंह। तो आज हम इस चैप्टर की रीडिंग करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दादी माँ। तो सबसे पहले हमें, मैं आपको इस चैप्टर की स्टोरी बता देती हूँ कि इस चैप्टर के अंदर क्या बताया गया है। कि देखिए, जो लेखक हैं शिव प्रसाद सिंह, वो अपनी दादी माँ को याद करते हैं कि उनकी दादी माँ का स्वभाव कैसा था, वो उनके साथ किस तरीके से रहता था। कि वो बताते हैं जब याद करते हैं कि मेरी दादी माँ का स्वभाव दूसरों से बहुत अलग था, कि जब घर में कोई बीमार हो जाता या फिर पड़ोस में कोई बीमार हो जाता, वो सबसे पहले उसकी देखरेख करने के लिए जाती और किसी की भी सहायता करनी हो तो वो कभी भी पीछे नहीं रहती, वो सबसे आगे आती और उसकी सहायता करती। अगर किसी पर कोई कर्जा भी होता तो भी वह उसे माफ़ कर देती, चाहे अपने ऊपर कितनी भी परेशानी होती फिर भी वो दूसरों की हमेशा सहायता करती। तो जो लेखक है वो याद करते हुए कहते हैं कि मुझे बचपन में बीमार होना, हल्का सा बुखार आना, हल्का सा जुकाम, खांसी होना मुझे बहुत पसंद था, क्योंकि मेरी दादी माँ तुरंत ही मेरी देखरेख करने लग जाती। वो मेरे लिए घर पर ही काढ़ा बनाती और बहुत तरीके के उपचार वो घर पर ही कर देती। तो इस तरीके की बातें हैं जो लेखक वो अपनी दादी माँ के बारे में बताते हैं। तो अब विस्तार से इसको पढ़ते हैं। बोला गया है, बोला है, देखिए यहाँ से कि जो लेखक हैं वो याद कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि मेरे शरीर में थोड़ी सी कमजोरी सी आ गई है, लेकिन जो मेरे मित्र हैं वो मुझे खुश करने के लिए बोलते हैं कि अभी हमारी छुट्टियां हैं वो पड़ने वाली हैं, लेकिन वो मेरी पीठ पीछे मजाक उड़ाते हैं कि ये तो डरपोक है और ये घबराने वाला व्यक्ति है कि छोटी-छोटी बात पर घबरा जाता है। लेकिन वो लेखक हैं वो कहते हैं कि मुझे वो एक धुंधली सी छाया दिखाई देती है। और जो लेखक हैं वो याद करते हैं जैसे क्वार के दिन आ गए हों, क्वार के दिन जो सितंबर महीने का जो बोला गया है क्वार उसे बोला गया है, वो बोलते हैं जब उसमें बरसात होती है, हर तरफ जो घास फूस है वो उगती है, वो जो जलाशय हैं, जो सड़कें हैं वो पानी से भर जाती हैं, वो उन्हें बहुत अधिक याद आता है। उन्हें वहाँ पर देखिए वो कई सारे महीनों के नाम लेते हैं यहाँ पर, आषाढ़ का जिसमें आम लगते हैं, जैसे अब ये आपका आषाढ़ ही चल रहा है, जैसे मई जून का महीना, और उसमें बोलते हैं चैत जो अप्रैल है उसको बोला गया है। तो वो बोल कई सारे अब महीनों के नाम लेते हैं और उनमें खाई जाने वाली वस्तुओं का नाम लेते हैं, बोलते हैं उन सभी का मुझे कोई कोई खुशी नहीं होती। उन सभी वो चीज़ें मिलना ना मिलना मुझे उनका कोई गम नहीं है, लेकिन मुझे एक बात बहुत अच्छे से याद आती है कि मुझे जब थोड़ा सा भी ज्वर मीन्स बुखार आ जाता, थोड़ी सी भी जुकाम सर्दी हो जाती तो मेरे लिए कई तरीके की उपचार करने शुरू हो जाते। लेकिन एक बार तो ऐसा हो गया कि मेरे ऊपर बार बार रजाई पे रजाई डाली गई और मेरा जो बुखार था वो रात को बारह बजे उतरा। तो वो बोलते हैं कि जब मुझे एक बार बुखार आ गया था बचपन में तो मेरी दादी माँ मेरे पास आती हैं और मेरे शरीर को छूकर देखती हैं और मेरे लिए कई सारे लेप करती हैं और बार बार मेरे ज्वर को छूकर अनुमान लगाती हैं कि वो ठीक हुआ है या नहीं हुआ। और मेरे लिए कई प्रकार की, उनको कई सारी दवाओं के नाम मुँह ज़बानी याद होते और कई दवाओं के नाम बताती और जो खाना बनाने वाला रसोइया होता वो अपना मैश महाराज वो खिचड़ी बनाकर लेके आते। जो लेखक है उनको साबूदाने की खिचड़ी बचपन में बहुत पसंद होती है और वो बोलते हैं कि जो डॉक्टर होता है वो तो आते हैं, दवाई देते हैं, तो मुझे उनका जो इलाज करने का तरीका है वो वाला बुखार मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। मुझे तो वो बुखार ही अच्छा लगता जो दादी माँ मेरे लिए जब बहुत सारे उपचार करती और मेरे पास बैठी रहती और सभी को डांट फटकार देती और ये देखती कि कोई बिना हाथ धोए घर के अंदर तो नहीं आ गया, किसी ने मेरे इस बच्चे को छू तो नहीं लिया। वो इस तरीके की जो उपचार हैं और परहेज हैं वो रखती। और वो बता, लेखक हैं वो याद करते हुए कहते हैं कि जो उनके बड़े भैया हैं किशन, उनकी शादी बड़ी धूमधाम से हो जाती है और जो दादी माँ हैं वो घर के सारे काम करती हैं और इतना व्यस्त रहती हैं कि किसी को दिखाई भी नहीं देती। अगर किसी पड़ोसन का कोई काम होता तो वो उसी से यही कहती कि क्या करूँ बहन, घर में काम अगर मैं ना करूँ तो कोई काम ही नहीं करता। तो एक बार ऐसे ही रामी की चाची होती हैं वो हमारे दरवाजे पे आकर खड़ी हो जाती हैं और मेरी दादी माँ उनसे लड़ती हैं और वो कहती हैं कि तू तो बड़ा कहती है कि फसल आएगी, फसल कटेगी तब तुम्हारे पैसे दे दूँगी और अब तक तूने पैसे नहीं दिए और तू दोबारा से पैसे मांगने आ गई। तो जो रामी की चाची हैं वो कहती हैं कि दादी माँ आप तो हमारी मालकिन हैं, अगर आप ही हमारी सहायता नहीं करेंगी तो मेरी बेटी की शादी किस तरीके से होगी। लेकिन दादी माँ उसे डांट फटकार कर जाने के लिए कहती हैं। आप देखिए स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये रामी की चाची है और ये लेखक की दादी माँ है। तो फटकार कर भेज देती हैं।
उसके बाद जो रामी की चाची है वो अपना आंचल पकड़कर वहाँ पर खड़ी रहती है, लेकिन वो वहाँ से चले जाती है। उसके बाद जो लेखक हैं वो अपने आँगन में होते हैं और उनके सामने ये वार्तालाप हुई, जो प्रसंग है ये एक वार्तालाप वाला ये हुआ होता है, लेकिन वो इस बात को भूल जाते हैं। लेकिन एक दिन वो क्या देखते हैं कि जो रामी की चाची हैं, उनका नाम है बच्चों यहाँ पर धन्नो, वो बहुत खुश होती हैं। तो जो लेखक हैं वो उनसे पूछते हैं, अरे आप बड़ी खुश लग रही लग रही हैं। तो वो कहती हैं, अरे जब मालकिन ही इतनी अच्छी है तो खुश क्यों ना हो। वो कहते हैं, क्यों, क्या हो गया? तो वो कहते हैं कि उन्होंने तो मेरा पुराना कर्जा भी माफ़ कर दिया और मुझे मेरी बेटी की शादी के लिए भी पैसे दे दिए। तो जो लेखक हैं वो कहते हैं, तो क्या हुआ, मालिक साहब हैं वो तो डांट भी सकते हैं। और फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। तो जो लेखक हैं वो बताते हैं कि जब जब बड़े भाई किशन की शादी हुई तो घर में तीन चार दिन तक खूब संगीत बजे, रात भर गीत गाए और महिलाएँ होती हैं वो शादी का पूरा अभिनय करती हैं और बताते हैं कि किस तरीके से घर में मनोरंजन का माहौल बना रहता है और जो विवाह है वो बहुत अच्छे तरीके से संपन्न हो जाता है। उसके बाद जो लेखक हैं वो बोलते हैं कि जब हम बचपन में अगर हम कोई शरारत कर देते, कोई अपराध कर देते तो दादी माँ के पास आकर खड़े हो जाते। ऐसा लगता कि अब हमने कोई अपराध नहीं किया है और हमें हमें अभयदान मिल गया है। अभयदान का मतलब कि अब हमें कोई पीट नहीं सकता। लेकिन लेखक हैं वो बताते हैं कि जब हमारे दादाजी की मृत्यु हो जाती है तो दादी माँ बहुत ज़्यादा उदास रहने लग जाती हैं और चारों तरफ सन्नाटा सा छा जाता है। जो हमारे रिश्तेदार होते हैं, सगे संबंधी होते हैं, आस पड़ोसी होते हैं, वो सभी दिखावे के हमें उस स्थिति में नज़र आते हैं, क्योंकि वो हमें दादाजी की जो मरने के बाद जो क्रियाक्रम करते हैं उसके लिए बहुत सारे रीति रिवाजों में, व्यर्थ के रीति रिवाजों में फंसा देते हैं और हमें तब पता चलता है कि कोई भी हमारा अपना चाहने वाला नहीं था। लेकिन और दादी माँ होती हैं वो बहुत ज़्यादा शांत शांत चुप रहने लग जाती हैं और दादी माँ की आँखों से आँसू भी बहने लग जाते हैं। तो मैं दादी माँ से पूछता हूँ कि दादी माँ आप क्या रो रही हैं? तो दादी माँ बहुत प्यार से मेरी तरफ देखती हैं। ये सारी बातें लेखक हैं वो बता रहे हैं। और देखिए उनके उस समय भी जब उनके दादाजी की मृत्यु हो जाती है, लेखक के दादाजी की, तो उनके घर में कुछ भी पैसे नहीं रहते हैं, तो वो सभी बहुत उदास रहने लग जाते हैं कि अब कैसे क्या होगा। तो जो दादी माँ है वो वो एक सोने की सी चीज़ होती है चमकती हुई, वो निकाल के लेके आती हैं और कहती हैं कि ये मुझे तुम्हारे दादाजी ने दी है और मैंने अभी तक पहनी नहीं है, शायद उन्होंने इसी दिन के लिए मुझे दी थी। तो जो बड़े बूढ़े होते थे पहले लोग, वो किसी भी चीज़ का पहले से ही अनुमान लगा के रखते थे। तो हो सकता है शायद इस दिन के लिए ही उन्होंने मुझे यह कंगन दिया हो और यह हमारे वंश की निशानी है। इस तरीके से दादी माँ अपने बच्चों को समझाती हैं और उनके आंसू पोंछती हैं। उसके बाद जो लेखक हैं वो कहते हैं कि मेरी दादी माँ मुझे एक देवी जैसी प्रतीत होती हैं, लेकिन वो कहते हैं कि अब मुझे कुछ कुछ साफ साफ दिखाई दे रहा है, ऐसा लग रहा है कि कोए कोआ बोल रहा है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो लेखक ये सारी बातें सोच रहा था तो इन सारी बातों से वो परे मतलब सच्चाई की तरफ आने लगता है। उस वो उन बातों में जो खो गया था, जो सोचने लगता है, जो गहरी सोच में चला जाता है, तो वो वास्तविकता में आने लगते हैं और वो कहते हैं कि वो धुंधली छाया सी अब मेरी आंखों से गायब सी हो रही थी और मुझे अभी तक विश्वास नहीं होता है कि मेरी दादी माँ अब इस संसार में नहीं रही हैं। क्योंकि जो लेखक हैं वो अपनी दादी माँ के बहुत करीब रहते हैं और उनकी दादी माँ उन्हें बहुत अधिक प्यार करती हैं। तो स्टूडेंट्स, लेखक का नाम है शिव प्रसाद सिंह। हम इस पाठ को अच्छे से याद कर अच्छे से पढ़ लेंगे तो हमें जो इसके प्रश्नोत्तर हैं उन्हें याद करने में कोई परेशानी नहीं होगी। ओके स्टूडेंट्स, तो आज के लिए हम इतना ही करें।